दुनिया में हवाई जहाजों के अपने-अपने तजूर्वे होते है और कई बार ये हवाई सफर आचानक से हाद्से के शिकार हो जाते है जो कई मोतों का सबक बनते है और कई बार पाइलेट की सुझ बुझ से कई जाने बच बी जाती है और आज की वीडियो में हम आपको कुछ दिल देहलाने वाले दुरुष्य दिखाने वाले है कुछ ऐसे वाक्या बताने वाले है जो है बहुत खतरना प्लेन लेंडिंग्स तो बने रही है इस वीडियो के अंत तक हडसन नदी में की गई प्लेन लेंडिंग ये नियुयोर्क की एक सची घटना है एरबेस 302 नाम का ये हवाई जहाज पक्षियों के टकराने की वज़ा से हादसे का शिकार हो गया विमानी आत्रियों को पता चल गया था कि विमान में आग लग चुके है पाइलेट को ये पता चल गया था कि अगर जल से जल लेंडिंग नहीं की तो सारे लोग मारे जाएंगे जबकि वापस लोटने का चांस भी खत्म हो चुका था तब पाइलेट ने पास की हड़ सन नदी में विमान उतारने का फैसला लिया और बड़ी ही सूजबूज के साथ ये प्लेन हरसन नदी में उतारते आ गया हाला कि लेंडिंग में बहुत बड़ी जोखिम थी और लेंडिंग के बाद लाइफगार ने सभी को बचा भी लिया सुनने में ये लेंडिंग खतरनाग भी लगे लेकिन पाइलेट की समझदार की वज़ा से यहाँ पर हाथसा होते होते बच गया लोगों की धड़कने बढ़ गई थी लेकिन पाइलेट ने किसी की भी जानत जाने नहीं दी जब हम आसमान में होते है तो एक तरह से हमारी जिन्दगे पाइलेट के ही हाथ में होती है दोस्तों कई परिस्थितियों में इनका साहस देखने लाइक होता है और एक बारे की उक्रेनियन पाइलेट टर्किस जहाज उड़ा रहा था उन्होंने बहुत खतरनाक वातावरन में उस प्लेन को लेंडिंग कराई थी जबकि जहाज में 120 यात्रे और क्रू मेंबर शामिल थे और सभी की जान बचाने में पाइलेट एलेक्जैंडर सफेल भी साबित हुए और इस हाथ से को ब्लाइन प्लेन लेंडिंग कहा गया खराबा अतावरन और तेवर बदलती हवाओ की वज़ा से प्लेन का अगला काच टूट गया था जिस कारण से पाइलेट को कुछ भी नहीं दिख रहा था और पाइलेट ने वीमान वापस लेने का निर नहीं लिया और जहाज को जैसे देशे करके रैन्वे पर उतार दिया और देखा जाए तो ये अंधी उडान थी जिसमें कुछ भी हो सकता था रूफलेस लेंडिंग ये बोईंग 737 जहाज था जोकी एक अमेरिकन था और अपनी 35 मिनट की यातरा के लिए निकल पड़ा था और इसे होनलोलो तक जाना था और आपको बता दे कि इसके यातरियों का ये नुभव किसी डराओने सपने से भी बत्तर था हुआ ये था कि प्लेन उड़ने के 33 मिनट बाद जब जहाज 7300 मिटर की उचाई पर था तब हवा की दबाव की वज़ा से विमान की छथ ही उड़ गई और सिर पर छथ ना होने की वज़ा से लोगों के दिल की धढ़कन रुग गई थी और एक बार सोचके देखो केसा लगता होगा जब ठंडी और तेज हवा मूँ पे लग रही हो और किसी भी वपता बाहर खीचे जा सकते हो और दो में से एक इंजिन ने काम करना बंद कर दिया था लेकिन आखिरकार पाइलोटों की वज़ा से ये विमान सुरक्षित तरीके से लेंड कर दिया गया और ये हादसा हवाई सफर के इतिहास में सबसे भायानक माना जाता है जिसकी जहतूर गई हो और यातरी सीट पर बंदे हो और ये थी एक रूतलेस लेंडिंग और मिलते है अगले वडियो में तब तक के लिए बने रही है हमारे चैनल के साथ और सब्सक्राइब कर दिजै इस चैनल को धन्यवाद